Hello dosto, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल tech U help में। दोस्तों आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि twitter account में अपना username change kaise kare। अच्छा दोस्तों, अगर आप भी जो है अपने twitter account में अपना username change करना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों आपको नहीं पता है कि जो है twitter account में किस तरह से जो है username change किया जाता है, तो दोस्तों इस video को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है अपना twitter username है उसको चेंज कर सकते हैं। अच्छा दोस्तों, क्या होता है जैसे कि आप जो है twitter username change करते हैं तो उसमें दोस्तों आप जो भी नाम डालते हैं अपने मन चाहा नाम को डालते हैं तो उसमें जो है अवेलेबल नहीं होता है। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आपको साथ में ये भी बताऊंगा कि किस तरह से जो है आपको अपना username बनाना है और किस तरह से इसमें जो है आपका जो है username अवेलेबल होगा। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर अभी तक नए हैं, आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBED नहीं किया तो please पहले चैनल को SUBSCRIBED कर दीजिए और जो साथ में bell icon वाला बटन है उसको भी दबा दीजिए। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपने twitter account को ओपन कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने जो है इस प्रकार का यहाँ पेज डिस्प्ले हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे ऊपर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे जो है थ्री लाइन्स मिलती हैं, तो आपको इस थ्री लाइन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही दोस्तों आप इस थ्री लाइन पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे नीचे आएंगे, नीचे आपको यहाँ पे सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको इस सेटिंग्स एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो है आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो आपको यहाँ पे सबसे ऊपर ऑप्शन मिलता है यहाँ पे अकाउंट का, और इसके ऊपर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका जो username होता है वो यहाँ पर दिया होता है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पे अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपका नंबर शो हो जाता है और आपकी अगर ईमेल आईडी होती है वो यहाँ पर शो हो जाती है। अगर आप यहाँ से पासवर्ड चेंज करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से आप अपना पासवर्ड भी बदल सकते हैं। तो दोस्तों आपको अपना username change करने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पे जो है आपको अपने username पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पे अपने username पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो है आपका username इस तरह से यहाँ पे शो हो जाता है। अब यहाँ पे आपको चेंज करना है अपना username, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको इस पे username पे अगर आप इसको बदलना चाहते हैं तो आप इसको कट कर सकते हैं, पूरा यहाँ पे कट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा है your username must be पंद्रह कैरेक्टर्स और less and content only letters numbers and underscores and space. मतलब कि आप जो है इसमें आप जो अपना नाम डालेंगे username, इसमें ना कोई स्पेस हो और इसमें जो है आप पंद्रह अक्षरों का इसमें आप अपना नाम डाल सकते हैं। तो चलिए मैं अपना username इसमें बना लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं पहले एट the का प्रयोग करता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं एट the Ved Prakash, ये जब अवेलेबल हो जाएगा तो अपने आप ऊपर जो है चेक का निशान आपको यहाँ पे, मतलब यहाँ पे चेक का निशान बन जाएगा अगर ये अवेलेबल हो जाएगा तो। अभी तो अवेलेबल हुआ नहीं है। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे जो है मैंने अपना username change किया तो यहाँ पर आपको जो है एक निशान मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये चेक का निशान आपको मिल जाता है। अगर आपका नेम जो है यहाँ पर अवेलेबल हो जाता है, वेरीफाई हो जाता है, मैच खाता है, तो आपको यहाँ पे चेक का निशान बन जाता है। तो आपको यहाँ पे नीचे डन का ऑप्शन मिलता है, तो आपको इस डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पे डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपका जो यूज़र नेम है वो यहाँ पर चेंज हो जाता है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में जो है, सॉरी twitter account में जो है username change कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, और अगर दोस्तों अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं। और दोस्तों अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो दोस्तों हमसे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।